ॐ ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शान्ति। हरे। अध्याय नौ, श्लोक नंबर चार चार पाँच छः। मया ततमिदं सर्वं जगद अव्यक्तमूर्तिना मत्स्थानि सर्वभूतानि न चाहं ते स्वस्थिता। भगवान कह रहे, हे अर्जुन, मुझ पर निराकार परमात्मा से ये सब जगत जल से, जगत परिपूर्ण रूप से, मुझ निराकार परमात्मा से ये सब जगत परिपूर्ण है और सब भूत मेरे अंतर्गत मेरे अंतर्गत स्थित हैं और मैं उनमें मैं उनमें स्थित नहीं हूँ। न, न च मत स्थानि भूतानि पश्य मे योगम ऐश्वरम भूतभृत न च भूतस्थ ममा ममा आत्मा भूत भावना। ये सब भूत मुझमें स्थित नहीं है। मेरी ईश्वरीय योग शक्ति को देख के भूतों का धारण पोषण करने वाला और भूतों को उत्पन्न करने वाला भी मेरा आत्मा भूतों में स्थित नहीं है।
तो भगवान पहली बात कह रहे अर्जुन, ये सारा निराकार परमात्मा, ये सब जगत जल में बर्फ़ के सदृश है, परिपूर्ण है और सब भूत मेरे अंतर्गत आधार स्थित में हैं, मैं उनसे, मैं मैं उनमें स्थित नहीं हूँ। अभी तक भगवान जो बातें कह रहे थे वो थोड़ा तर्कयुक्त थी। अब जो बात भगवान कह रहे हैं वो बियॉन्ड लॉजिक है, तर्क से परे है। जो हमारी सामान्य तर्क बुद्धि है उससे परे है। क्योंकि भगवान कह रहे, अभी तक तो भगवान कहते कि मैं सब में हूँ, सब मुझमें। लहर सागर में है और सभी लहरें सागर में है और सभी लहरों में सागर है। सभी लहर सागर में है और सभी लहरों में सागर है। तो भगवान जब कहते हैं मैं सभी में हूँ, सब मुझमें है, सारी सृष्टि परमात्मा में है और सारी सृष्टि में परमात्मा है। सारी सृष्टि परमात्मा में है और इस सारी सृष्टि में परमात्मा है। लेकिन अब भगवान कह रहे हैं कि सारी सृष्टि मैं सब में हूँ और मैं सब में नहीं भी हूँ। मैं सब में हूँ और सब मैं सब में नहीं भी हूँ। और सब मेरे में है और सब मेरे में नहीं भी है। अब ये विरोधी भाष विरोधाभासी बात है भगवान कह रहे हैं। इसे थोड़ा दो तल पर देख सुन समझना होगा। एक तो भौतिक दृष्टि से कि सारा कुछ हमें लहर सागर में दिख रही है। लहर सागर में है, ये दिख रही है। लहर बनी तो सागर, लहर का रही तो सागर, और लहर बिगड़ गई तो सागर। लहर का होना सागर में, लहर का बनना सागर में, लहर का होना सागर में और लहर का लय सागर में। सागर से अलग लहर की कोई सत्ता नहीं है। बर्तन बना तो मिट्टी से, बर्तन में है मिट्टी और बर्तन कल टूटेगा तो भी मिट्टी रहेगी।
अब यहाँ जो दूसरी बात भगवान कहते हैं कि मैं लहर में नहीं हूँ, मैं बर्तन में नहीं हूँ। वो क्या बात है कि भगवान कह रहे जो नाम रूप है वो मैं नहीं हूँ। अगर नाम रूप बनी और बिगड़ी तो इसका अर्थ है परमात्मा भी बना और बिगड़ा। बर्तन बना, मिट्टी का बर्तन बना और टूटा तो उसका आदि है, अंत है, बना और बिगड़ा। तो भगवान कहते लेकर मैं बनना और बिगड़ना परमात्मा में नहीं है। अगर परमात्मा बर्तन रूप, नाम रूप होता तो नाम रूप, एक नाम रूप बना था, एक नाम बना था, नाम रूप मिटा तो भगवान परमात्मा भी मिट गया होता। लहर बनी और लहर ही परमात्मा होती तो लहर बनी तो परमात्मा है और लहर बिगड़ गई तो परमात्मा भी बिगड़ गया। तो भगवान कहते उस स्थिति में मैं नहीं, नाम रूप में मैं नहीं हूँ। नाम रूप जो है वो काल्पनिक है, वो परमात्मा पर अध्यास है, आरोपित है, वो आरोपित है। यथार्थ में मिट्टी का बर्तन बना तो तब भी मिट्टी मिट्टी का बर्तन है तब भी मिट्टी मिट्टी के बर्तन टूट जाए तब भी मिट्टी रहेगी। लेकिन मिट्टी के बर्तन के टूटने से मिट्टी नहीं टूटेगी। मिट्टी के बर्तन के टूटने से ये नहीं कहेगी मिट्टी भी टूट गई। बर्तन तो पहले था अब नहीं होगा, पहले था अब नहीं है, पहले नहीं था बर्तन पहले नहीं था, फिर बर्तन बना है और फिर बर्तन बिगड़ गया तो अब बर्तन फिर नहीं है। दो नहीं के बीच में थोड़े समय है था, दो नहीं के बीच में। ऐसे ही परमात्मा का अर्थ है पहले नहीं था अब है फिर नहीं हो जाएगा। परमात्मा की सत्ता है, पहले नहीं थी अब है फिर नहीं हो जाएगी। तो भगवान कहते हैं नाम रूप आरोपित है, मैं नाम रूप नहीं है। लहर नहीं बनी थी तब भी सागर था, लहर बनी तब भी सागर, लहर बिगड़ जाएगी तब भी सागर, सागर तो सदा रहेगा, नाम रूप आते और जाते हैं। इसलिए भगवान कहते वो नाम रूप मैं नहीं हूं, वो नाम रूप मैं नहीं हूं, नाम रूप आरोपित है और नाम रूप मायामय है। भगवान कहते ये मायामय, ये है नहीं लेकिन दिखते, इनकी सत्ता दिखती है, होता नहीं। अब एक तो हम शरीर के स्तर पर होते हैं, कहते हैं एक बार एक हम यहाँ सबके बीच में बैठे हैं, तमाम भीड़ में बैठे हैं। भीड़ में बैठा हुआ आदमी भीड़ में बैठा है, लेकिन अगर वो आँख बंद कर ले अपने अंदर तो भीड़ में रहते हुए भी एकांत में हो गया। एकांत में हो गया। निर्विचार हुआ तो एकांत हुआ, निर्विचार हुआ तो एकांत हुआ। भीड़ के बीच में भी वो भीड़ से अलग हो गया। शरीर उसका है भीड़ के बीच में, लेकिन वो भीड़ से अलग है। और कभी-कभी ऐसी स्थिति होती है कि कोई व्यक्ति एकांत में चला जाए जहाँ कोई भीड़ नहीं है, जहाँ कोई भीड़ नहीं है, कोई लोग नहीं है, कोई व्यक्ति वस्तु पर नहीं है, एकांत है, तब भी वो आंख बंद करो तो उसके अंदर भीड़ है। वहाँ व्यक्ति भी है, वस्तु भी है, संबंध भी है, सुख दुख भी है, सारी अंदर भीड़ है। तो एक शरीर के स्तर पर है, नाम रूप के स्तर पर है, और एक अंतर के जगत के स्तर पर है, चेतना के स्तर पर है। एक कहते हैं एक भाई कोई रबिया नाम की एक फकीर एक दिन झोपड़ी में रह रही थी, तो जोर जोर से आवाज़ लगा रही, चिल्ला रही कि बचाओ बचाओ मैं जल रही हूँ, बचाओ मुझे जल रही हूँ, बचाओ मैं जल रही हूँ। लोगों को लगा शायद वो ये रबिया घास की झोपड़ी में रहती थी, हो सकता है इसके झोपड़ी में आग लग गई हो, हो सकता है इसकी झोपड़ी में आग लग गई, इसलिए कहता बचाओ बचाओ मैं जल रही हूँ। जिस जिसने उसकी आवाज़ सुनी दौड़े उसकी तरफ, और अपने अपने हाथों में लोग पानी की बाल्टियां ले लेके दौड़ रहे कि शायद उसके घर में झोपड़ी में आग लग गई इसलिए वो चिल्ला रही। लेकिन जब आके वहाँ देखा झोपड़ी में कोई आग नहीं लगी, झोपड़ी में कोई आग लगी नहीं, कोई धुआं नहीं, कोई आग नहीं। और दरवाज़ा खोल के देखा तो रबिया आंख बंद करके बैठी है, रबिया आंख बंद करके बैठी है शांत, लेकिन रबिया चिल्ला रही है बचाओ बचाओ मुझे आग लगी है, मैं जल रही हूँ आग में। लोगों ने रबिया को पुकारा, कहा रबिया तू पागल है क्या, तू पागल है, तू कह रही मैं जल रही हूँ आग से मुझे बचाओ, मैं जल रही हूँ आग से मुझे बचाओ। कहाँ है आग, वो कहाँ है आग जो तू जल रही है, और कहाँ जल रही है तू? रबिया ने कहा तुम ना देख पाओगे, वो आग बाहर नहीं है, वो आग हमारे अंदर है। वो आग बाहर नहीं है, वो आग हमारे अंदर है। आग अंदर की जो आग है, काम की आग, क्रोध की आग, लोभ की आग, मोह की आग, अहंकार की आग, ये अंदर जला रही है। बाहर की आग को तो बुझा सकता कोई दूसरा भी, कोई दूसरा भी बाहर की आग, बाहर की आग को बुझा सकता है, लेकिन अंदर की आग को स्वयं बुझाना होगा, स्वयं बुझा, स्वयं उस स्वयं उससे बाहर निकलना होगा।
कोई गुरु, कोई संत मार्गदर्शन दे सकते हैं, लेकिन चलना तो खुद होगा, उस आग से बाहर तो खुद निकलना होगा। और पहले तो भगवान कहते हो आग आग दिख जाए, कितनों को तो वो आग दिखती ही नहीं है, आग दिखती ही नहीं, आग से आंख ही ओझल की है, उस आग को कभी देखते ही नहीं कि आग लगी हुई उनके अंदर। शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसके अंदर ये आग ना लगी हो, और जो अंदर से ना जल रहा हो इस आग से, लेकिन उनको कुछ खबर नहीं है, खोज नहीं है, वही होश ही नहीं है। बाहर की आग दिख रही है लेकिन अंदर की आग नहीं दिख रही है। अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार की कितनी प्रबल आग है, कितनी पीड़ा है, कितनी भीड़ है। आदमी भीड़ से बचने के लिए एकांत में जाता है, भीड़ से बचने के लिए एकांत में जाता है, बाजार से बचने के लिए एकांत में जाता है, लोगों से बचने के लिए एकांत में जाता है, लेकिन अपने अंदर वो भीड़ लेके जा रहा। भीड़ छूटी नहीं, भीड़ उसके अंदर है, बाजार उसके अंदर है। अब जब तक ये अंदर बाजार रहेगा, अंदर की ये भीड़ रहेगी, तो एकांत बहुत लाभ का नहीं है। एकांत में होते हुए व्यक्ति एकांत में नहीं है, वो भीड़ में ही है, वो बाजार में ही है। अंदर सारा हिसाब किताब, बाजार का मोल भाव, लेना देना सारा चल रहा है। तो भगवान का कथन उस तरह कि हम सभी लहरें सागर में, भगवान कहते हैं सारी सृष्टि मुझमें है, सारी सृष्टि परमात्मा में है, और सारी सृष्टि में हर नाम रूप में परमात्मा है, हर नाम रूप में परमात्मा है, सारी सृष्टि में परमात्मा है। लेकिन फिर भगवान कहते हैं, दूसरा विरोधाभासी वक्तव्य दे रहे हैं, भगवान कहते हैं मैं इनमें नहीं हूँ और ये मेरे में भी नहीं है, मैं इस सृष्टि में नहीं हूँ और सृष्टि मुझमें नहीं है। यानी जो नाम रूप कल्पित है, आरोपित है, भगवान कहते हैं मैं ये नहीं हूँ, अन्यथा ये नाम रूप बना और बिगड़ा तो मेरा भी बनना और बिगड़ना हो जाएगा। लेकिन परमात्मा तो नित्य है, शाश्वत है, परमात्मा में कोई बिगड़ना नहीं है। परमात्मा बना नहीं तो परमात्मा बिगड़ेगा नहीं, ये आरोपित है। सोना सदा सोना रहेगा, लेकिन सोने के आभूषण, अन्यथा तुम ये नहीं कहते अब चैन पहले सोना था, अब सोना चैन टूट गई, कंगन टूट गए तो परमात्मा में सोना भी टूट गया। सोना नहीं टूटेगा, सोना आभूषण नहीं बने थे तब भी सोना था, आभूषण रहे तब भी सोना है, आभूषण ना मिट गया, टूट गया तब भी सोना है। इसलिए जो नाम रूप था वो आरोपित था, वो नाम रूप आरोपित था। तो भगवान कहते हैं नाम रूप से मुझे अगर देखोगे तो मैं नहीं हूँ, नाम रूप से अगर देखोगे तो परमात्मा कहता, भगवान कहते हैं मैं फिर नाम रूप नहीं हूँ और नाम रूप मुझमें नहीं है, उनकी अलग हमसे कोई सत्ता नहीं है। लहर की कोई सत्ता अलग हो सकती है सागर से? सोचो, लहर की कोई सत्ता है सागर से? तो जो ज्ञानी है वो सागर को देखते हुए, लहरों को देखते हुए लहर नहीं देख रहे, उन्हें सागर ही दिख रहा है। जो ज्ञानी है वो समुद्र के किनारे जाते हैं तो ये नहीं कहेंगे मुझे लहरें दिख रही, वो कहे सागर दिख रहा है। लहरें तो आरोपित है, सागर ही दिख रहा है। ऐसे ही ज्ञानी की दृष्टि में जो भी नाम रूप है वो आरोपित है, उन्हें परमात्मा ही दिख रहा है। हर नाम रूप में परमात्मा ही दिख रहा है। जल की कोई भी रूप हो, जल है तो भी जल है, बर्फ है तो भी जल है। भगवान कहते हैं नाम रूप ऊपर से आरोपित है। नाम रूप के नष्ट होने से, नाम रूप के बनने और बिगड़ने से परमात्मा में कोई कमी या अधिकता या न्यूनता नहीं आती है। बनने से कोई अधिकता नहीं आती है, मिटने से कोई न्यूनता नहीं आती है। परमात्मा एक रूप, एक रस, शाश्वत, नित्य है परमात्मा। इसलिए भगवान कहते हैं मैं इनमें होते हुए भी इनमें नहीं हूँ, क्योंकि नाम रूप आरोपित हैं। और ये सब भूत, भगवान कहते हैं ये सब भूत मुझमें स्थित नहीं है। मेरी ईश्वरीय योग शक्ति से को देख और भूतों को धारण पोषण करने वाला और भूतों को उत्पन्न करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तव में भूतों में स्थित नहीं है। ये सब भूत मुझमें स्थित नहीं है, किंतु मेरी ईश्वरीय योग शक्ति को देख और भूतों को धारण करने पोषण करने वाला और भूतों को उत्पन्न करने वाला भी मेरा आत्मा ही वास्तव में भूतों में स्थित है।
देखो, परमात्मा अरूप है और अनाम है। परमात्मा का नाम नहीं, परमात्मा का रूप नहीं। परमात्मा निर्गुण है, निराकार है। तो अब जो निर्गुण और निराकार परमात्मा है वो सर्वत्र व्याप्त है, सर्वव्यापक है। अब जो ये सृष्टि है, भगवान कहते हैं ये सब आरोपित है, ये माया का खेल है, जो है नहीं लेकिन दिख रही है। इसकी कोई अलग सत्ता नहीं। ये सारा संसार जो दिख रहा है, नाम रूप का जो हर व्यक्ति के अंदर एक आकर्षण है, शरीर का एक आकर्षण है, नाम रूप का एक आकर्षण है, लेकिन ये सोचो नाम रूप कहीं कुछ ठहरा हुआ है? कहने को हम कहती है नदी, लेकिन नदी जैसी कोई चीज, नदी एक सतत परिवर्तन है, सारी सृष्टि परिवर्तनशील है। एक बच्चे का जन्म होता, शिशु अवस्था, किशोर अवस्था, जवानी, बुढ़ापा, मौत, अब ठहरा हुआ कहीं नहीं, एक सतत प्रवाह है। शिशु अवस्था किशोर अवस्था की तरफ जा रही, किशोर अवस्था जवानी की तरफ, जवानी बुढ़ापे की तरफ, बुढ़ापा मौत की तरफ, एक निरंतर सतत प्रवाह है। लेकिन ये सारा का सारा सतत प्रवाह कैसे हो पा रहा है? क्योंकि इसकी सत्ता भी परिवर्तन के पीछे अपरिवर्तनशील परमात्मा है। चाक के पीछे भी कील है, नदी के बहने के नीचे भी नदी का तल है जो नहीं बह रहा, जो अपरिवर्तनशील है, जो नहीं दिख रहा है। तो भगवान कहते हैं यहाँ पे कोई दो सत्ता नहीं है कि परमात्मा की सत्ता अलग है और प्रकृति की सत्ता अलग है, नाम रूप की सत्ता अलग है और परमात्मा की सत्ता अलग है, ऐसे नहीं। नाम रूप, पहले तो नाम कोई एक है, रूप एक है नहीं, रूप सतत बदल रहे, क्षण क्षण पल पल बदल रहे। तो अब जो क्षण क्षण पल पल बदल रहा है उसकी कोई स्वतंत्र सत्ता नहीं है। लहर को सागर से अलग करने का कोई उपाय नहीं है, आभूषण को सोने से अलग करने का कोई उपाय नहीं है। ऐसा नहीं है कोई आदमी ये कहे कि सोना मुझे दे दो, आभूषण तुम अपने पास रख लो। अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि सोना आभूषण तुम अपने पास रखो, लेकिन इस आभूषण का सोना मुझे दे दो, तो सोने से आभूषण को अलग किया जा सकता है, सागर से लहर को अलग किया जा सकता है, मिट्टी से घड़े को अलग जा सकता है क्या? सोचो।
तो भगवान कहते हैं वो आरोपित है, वो कल्पित है, वो व्यवहार की, उनकी एक व्यवहार की एक सत्ता है। व्यवहार के लिए घड़े की एक सत्ता है कि घड़े से हम पानी ला सकते। आभूषण तरह तरह के आभूषण अलग अलग अंगों में हम पहन सकते, कोई गले में तो कोई हाथ में तो कोई पैर में, कोई कान में, अलग अलग आभूषण। उनकी एक व्यवहारिक सत्ता है, लेकिन व्यवहारिक सत्ता होते हुए भी उनकी पारमार्थिक सत्ता नहीं। व्यवहारिक सत्ता है और वो व्यवहारिक सत्ता हमारी आरोपण पर है, लेकिन उनकी पारमार्थिक सत्ता नहीं है। वो बनने बिगड़ने वाले हैं, आने और जाने वाले हैं। देखो व्यक्ति को जो दुख का कारण मैंने कहा ना, तीन तरह की सत्ता है, पारमार्थिक सत्ता, व्यवहारिक सत्ता और प्रातिभाषिक सत्ता। परमात्मा है और सदा एक रूप है। जैसा कल परमात्मा था वैसा ही परमात्मा आज है, कल वैसा ही परमात्मा रहेगा। उस परमात्मा में कोई परिवर्तन नहीं, सदा एक रूप, एक रस, उसे कहते हैं पारमार्थिक सत्ता। दूसरा है परमात्मा है, परमात्मा और परमात्मा की ये सृष्टि जो नाम रूप में दिख रही है, परमात्मा की सृष्टि जो नाम रूप में दिख रही है, जो सागर और सागर की लहरें, कभी भी सागर की लहरों का भी बड़ा उपयोग होता है, सागर की लहरों का बड़ा उपयोग होता है। आप सागर में जाके देखें तो सागर की लहरें जो सागर पे नाव चलाते हैं, उनको मालूम है कि किस तरीके से नाव को कैसे लेके सागर उनकी मदद में आ जाए। जब वो कभी अंदर से किनारे की तरफ आते हैं, समुद्र के अंदर से किनारे की तरफ आते हैं, तो वो बहुत बार कोई प्रयास नहीं करते, प्रयास नहीं करते, लहरों पे छोड़ देते हैं। और वो जो लहरें अंदर से बाहर किनारे की तरफ आ रही, वही उनको किनारे पे ले आती। वो लहरें ही अंदर की लहरें जो किनारे की तरफ दौड़ रही हैं, वो नाव को साथ में ले आती है। बिना मल्लाह के, बिना नाविक के, बिना किसी प्रयास के वो नाव को अपने आप किनारे पे ले आती, तो मदद करती है। ऐसे ही भग, जब उनकी कोई अलग स्वतंत्र सत्ता नहीं है, लहरों की सागर से अलग कोई स्वतंत्र सत्ता नहीं है, ऐसे ही नाम रूप की परमात्मा से अलग कोई सत्ता नहीं, लेकिन व्यवहार में आ जाती। परमात्मा का बनाया हुआ सारी सृष्टि इसकी एक व्यवहारिक उपयोगिता है। परमात्मा ने वृक्ष बनाए, पशु पक्षी बनाए, जमीन बनाई, आकाश बनाए, जल बनाया, हवा बनाई, मनुष्य बनाए, ये सारी परमात्मा की सृष्टि है। ये परमात्मा की सृष्टि नाम रूप के रूप में प्रकट है।
और ये हैं बनने बिगड़ने वाली, जैसे लहरें बनती और बिगड़ती हैं, ऐसे ही सारी सृष्टि बनने और बिगड़ने वाली है। बनती है, बिगड़ती है, बनती है, बिगड़ती, कुछ समय, और जिस समय होना कहते वो होना भी ठहरा हुआ नहीं है। जो जैसे हम कहते हैं लहर है, लहर है नहीं है, लहर बन रही और लहर बिगड़ रही, परिवर्तन सदा परिवर्तन है, कोई ठहरी हुई नहीं कि अब इतने देर तक लहर ठहरी रही, ठहराव नहीं है। ऐसे हमारे आपके जीवन में कहीं ठहराव नहीं है, जीवन में कहीं ठहराव नहीं है। जन्म हुआ, किशोर शिशु अवस्था, किशोर अवस्था, जवानी, बुढ़ापा, एक निरंतर प्रवाह है, सतत प्रवाह है, एक कांस्टेंट फ्लो है, लगातार। जैसे किसी ने कहा ना कि एक नदी में आप दो बार स्नान नहीं कर सकते, you can't step twice in the same river. एक नदी में आप एक दो बार स्नान नहीं कर सकते। मैं तो कहते एक नदी में आप दो बार का एक बार भी स्नान नहीं कर सकते। एक नदी में एक बार भी स्नान नहीं कर पाओगे, क्योंकि जैसे तुमने नदी के ऊपर के जल को छुआ, नीचे का जल बह गया, और जब नीचे पहुंचे तो ऊपर का जल बह गया, और जब एक बार बह गया तो दोबारा उसमें उतर, दोबारा डुबकी लगाई तो पानी दूसरा आ गया, वो पहले वाला ना रहा, वो बह गया, वो आगे निकल गया। ऐसे ही भगवान कहते हैं जीवन में सब कुछ परिवर्तनशील है, सब कुछ बदल रहा है। तो परिवर्तन बिना परमात्मा के नहीं हो रहा है। परमात्मा में, प्रकृति में जन्म मृत्यु है, उत्पत्ति स्थिति लय है, लेकिन परमात्मा में ना उत्पत्ति है, ना स्थिति है, ना लय है। परमात्मा में सदा है, परमात्मा सदा है, अस्तित्व सदा है। परमात्मा में उत्पत्ति और लय नहीं है कि परमात्मा आज बना और कल बिगड़ जाएगा, लहर आज बनी कल बिगड़ जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं, परमात्मा नहीं कि आज बना कल परमात्मा बिगड़ जाएगा, आज जन्म हुआ तो कल परमात्मा की मौत हो जाना। तो भगवान कहते जो नाम रूप है वो आरोपित हैं, वो सदा, और उनकी एक व्यवहारिक उपयोगिता है। लेकिन आदमी ने जो उसके साथ अपने संबंध आरोपित किए, संबंध नाम रूप के साथ संबंध आरोपित किए, भगवान कहते वो माया में, वो मायामय। जो संबंध आरोपित किए हैं, जमीन ये परमात्मा की बनाई हुई है, लेकिन जब व्यक्ति कहता है ये जमीन मेरी, तो ये माया है, ये जमीन मेरी, ये माया है। परमात्मा ने पशु पक्षी पैदा किए, किसी पशु को हमने अपने घर में रख दिया, पशु मेरा, ये माया है।
ये पक्षी मेरा, ये माया। ये वृक्ष मेरा, ये माया। ये स्त्री पुरुष मेरा, ये माया है। अब जिसे जिसे हमने मेरा कहा, उनके संयोग और वियोग हमारे लिए दुख के कारण बनेंगे। उनकी जन्म और मृत्यु हमारे लिए दुख के कारण बनेंगे। जिसे जिसे मेरा कहा, एक पेड़ भी लगा लिया और पेड़ कभी टूटा तो दुख। कोई पक्षी, पशु पक्षी पाल लिया घर में, उस पशु पक्षी की मौत हुई तो दुख। किसी व्यक्ति के साथ संबंध आरोपित किया, मेरा पति, मेरी पत्नी, मेरा पिता, मेरा पुत्र, तो कल उससे जब वियोग होगा तो दुख। भगवान कहते ये संबंध का आरोपण ये माया में, ये माया, ये भगवान की माया के साथ हमने व्यक्ति ने अपने अधिकार संबंध का आरोपण किया, ये माया है नहीं कुछ, होता कुछ नहीं, लेकिन भगवान कहते हैं ये दुख खूब पैदा कर देता, दुख खूब पैदा कर देता। किसी का जन्म हुआ तो देखो और किसी की मौत होती है तो देखो, कुछ मिला तो क्या स्थिति होती है, कुछ छिन जाता तो क्या स्थिति होती है। क्या देखो तमाम, चाहे कोई धनवान हो या पद की दौड़ में जो है राजनेता, एक कुर्सी पर जाकर बैठ गए तो वो कुर्सी को कहते वो, वो इलेक्ट्रीफाइड चेयर है, उस कुर्सी में करंट है, और जब उस पर आदमी बैठ जाता तो उसकी स्थिति कुछ और होती है, अकड़ा हुआ होता है, स्थिति कुछ और होती है, और कुर्सी छिन जाती है, कुर्सी से हट जाता है तो उसकी स्थिति और, और हो जाती है। वो शरीर से भी, कुर्सी पे बैठा तो शरीर से भी अकड़ गया, मन से भी अकड़ गया, जवानी आ गई, जो बूढ़ा आदमी भी जवान हो जाता, जोश आ गया, ताकत आ गई, कुर्सी की ताकत। और जब कुर्सी छिन जाती है तो देखो आदमी कैसा मुर्दा हो जाता, बूढ़ा भी, बूढ़ा भी, जवान भी बूढ़ा, बुढ़ापा महसूस करने लगता है। कुर्सी छिनी तो सोचो आदमी अंदर से लगता कि जीवन छिन गया, जीवन छिन गया, खुशी छिन गई, जीवन की सारा आनंद मस्ती सारी छिन गई। और जैसे इन लोगों को देखो, राजनेता को, जिनकी कुर्सी छिनी, कुर्सी से हटे, फिर वो लंबे नहीं जीते, जल्दी मरते, क्योंकि उनकी जान, उनकी ताकत, सारा का सारा ऊर्जा उस कुर्सी में थी। धनवान व्यक्ति को देखो, धनवान का धन छिन जाए तो उसको धन नहीं छिना, उसके प्राण छिन गए, उसकी सारी शक्ति छिन गई, उसकी सारी ऊर्जा चली गई।
इसलिए तो लोग कहते हैं कि जो लोभी होता वो कहेगा, चम, दम दम, चमड़ी चली जाए लेकिन दमड़ी ना जाए। लोभी की क्या कहते हैं उसके बारे में कहते हैं कि वो चमड़ी चली जाए लेकिन दमड़ी ना जाए। उसे चमड़ी का लालच नहीं है, शरीर का लालच नहीं है, लेकिन पैसे का लालच है। पैसा ना जाए, शरीर जाए तो जाए लेकिन पैसा ना जाए। तो कोई आदमी कहते हैं गाँव में अकाल पड़ गया, कोई धनवान आदमी, गाँव का धनवान आदमी, उसको कहा जरा अकाल पड़ा है, लोग भूख से मर रहे हैं, बीमारियों से मर रहे हैं, आप लोगों की मदद करो। उसने कहा देखो मैं लोगों की मदद करूँ और मेरा पैसा चला गया, खर्च हो गया तो लोग मर रहे हैं तो और पैदा हो जाएँगे, लेकिन अगर मेरा पैसा चला गया तो मैं तो जिंदा नहीं रह सकता, बिना पैसे के मैं जिंदा नहीं रह सकता। पैसा ही मेरे प्राण हैं, पैसे ही मेरे प्राण हैं। कोई कहता तो कोई एक मारवाड़ी कहता था कि पैसा मारो परमेश्वर है। कोई मारवाड़ी कह रहा था कि पैसा मारो परमेश्वर है, पत्नी मारो गुरु, छोरा छोरी सालिग्राम है, पूजा का तो करूँ। तो कह रहे थे पैसा मेरे लिए पर, एक लोभी के लिए पैसा परमेश्वर है, परमात्मा है। तो उसने कहा पैसा चला गया तो मेरा तो जीवन नर्क, मैं तो जिंदा रहने की एक कल्पना भी नहीं कर सकते बिना पैसे के। लोग मरते गए लेकिन उसने किसी की कोई मदद नहीं की। कुछ समय बाद कहते उसकी पत्नी बीमार हुई तो लोगों ने कहा अपनी पत्नी का इलाज करा ले। अब पत्नी मृत्युशैया पर इसका इलाज करा ले। उसने कहा पत्नी बच गई और पैसा चला गया तो हम तो कल्पना बिना पत्नी के मैं रह, कल्पना कर सकता अपने जीवन की, बिना पत्नी के रह सकता, लेकिन बिना पैसे के नहीं रह सकता। पैसा तो मेरे, पैसे में तो मेरे प्राण है, बिना पत्नी के मैं रह सकता लेकिन बिना पैसे के नहीं। पैसा तो मेरे प्राण। परिणाम ये हुआ कि उसकी पत्नी की भी मौत हो जाती। और जब पत्नी की मौत हुई तो वो कुछ समय बाद खुद भी बीमार पड़ गया। और जब खुद बीमार पड़ा तो किसी ने कहा अरे भाई अब अपना तो इलाज करा ले, अपना तो इलाज करा ले, पैसा खर्च करके अपना इलाज कर। उसने कहा मैं बच गया और पैसा ना बचा, अगर मैं बच गया और पैसा ना बचा तो मैं तो कल्पना भी नहीं कर सकता कि पैसे के बिना जीवन कैसा होगा, पैसे के अभाव में जीवन कितना रिक्त होगा, कितना खाली होगा। वो तो मौत से भी बदतर होगा, मौत से भी बदतर, बिना पैसा, पैसा का अभाव।
तो किसी ने कहा, अगर पैसा बच गया और तुम चले गए, पैसा अगर बच लिया तुमने और तुम खुद ही चले गए तो ये पैसा किस काम का? फिर पैसा किस काम का? कोई और इसका मालिक बन जाएगा। तो उसने कहा, ऐसा नहीं होगा कि मैं चला जाऊँ और पैसा यहाँ रह जाए। उसने कहा, ऐसा नहीं होगा कि मैं जाऊँ और पैसा यहाँ रह जाए। अगर मैं जाऊँगा तो पैसा भी साथ लेके जाऊँगा। मैं जाऊँगा तो पैसा भी साथ लेके। लोग हंसे, कहा, आज तक तो ऐसा कोई चमत्कार कर नहीं सका। आज तक तो कोई ऐसा चमत्कार कर नहीं सका कि कोई मरा हो और दौलत साथ गई हो। नारायण या जगत में भूपत भय अनेक, मैं मेरी कर मर गए, ले न गए तिन। एक तिनका भी किसी के हाथ में नहीं गया। तो तुम कैसे ले जा पाओगे? उसने कहा, देख लेना, जब मैं मरूं तो देख लेना। कहते हैं, एक रात उसे लगा कि आज की रात ये अंतिम रात होगी, सवेरा ना मिलेगा, मौत ही आ जाएगी, सवेरा ना मिलेगा सुबह का सूरज ना उगते हुए देख पाएँगे। तो अर्धरात्रि को ही उसने अपने सारी दौलत इकट्ठी की और दौलत इकट्ठी करके नदी के किनारे आता, पोटली बना के, गठरी बना के नदी के किनारे आता, सोए हुए मल्लाहों को जगाया और सोए हुए मल्लाहों को जगा के उनसे कहा, देखो मुझे नदी के बीच में जाना है। नदी के बीच में जाना है, क्या पैसे लोगे? किसी ने कहा दस रुपए, किसी ने कहा पाँच रुपए, किसी ने कहा दो रुपए। अब आदमी मरने जा रहा है, लेकिन मोल भाव कर रहा है। अब जिसने सबसे कम मांगे दो रुपए, उसने कहा, ठीक है, तेरी नाव पर बैठेंगे। बैठ गया। और जब नदी के बीच में आया तो उसने कहा, मल्लाह से देखो, तुम्हें मालूम है मैं मरने आया हूँ। मैं नदी में मरने आया हूँ और मरते हुए आदमी की भी अंतिम इच्छा पूरी की जाती है। क्या तुम मेरी अंतिम इच्छा पूरी नहीं करोगे? मल्लाह ने कहा, कैसी इच्छा? भला मैं तुम्हारी कौन सी इच्छा पूरी कर सकता हूँ? क्या चाहते हो मेरे से तुम? क्या चाहते हो? तो इस लोभी ने कहा, तुमने जो दो रुपए मेरे साथ नाव के मांगे हैं, दो रुपए नदी के बीच में आने के दो रुपए मांगे, ये दो रुपए ना मांगो तो मैं बड़ी खुशी से, बड़े आनंद से मरूँगा। ये दो रुपए तुम छोड़ दो। उस मल्लाह ने कहा, मैंने दो रुपए छोड़े, तुम खुशी से मर, आनंद से मर, मैंने दो रुपए छोड़े। और कहते हैं वो लोभी धन की पोटली छाती से लेके और नदी में कूद जाता। वो कहता, हम मरेंगे तो दौलत साथ लेके जाएँगे। ऐसे लोगों ने कोशिश बहुत की, बहुत लोगों ने बहुत तरह से कोशिश की कि दौलत साथ लेके जाए, मरने के बाद दौलत साथ लेके जाए, कोशिश बहुत तरह से की, लेकिन गई किसी के साथ नहीं, गई किसी के साथ।
ये दौलत आज तक किसी के, इसलिए भगवान कहते हैं साथ किसी के गई नहीं, ये सब छूटेगी। लेकिन व्यक्ति आरोपण कर रहा है, संबंध इतना बना रखा है धन के साथ, पद के साथ, परिवार के साथ, वस्तुओं व्यक्तियों के साथ, ऐसा घनिष्ठ संबंध बन, इतना जोड़ रखा है, ऐसा तादात्म्य बना रखा है कि सारी जीवन की खुशी उसी में है, सारे जीवन का दुख उसी में है। मिल गई तो खुशी, ना मिला तो दुख। और देखो कोई चीज कितनी भी मिली हुई हो, जो मिली है आज छूटेगी, छिनेगी। पहले नहीं थी, बाद में नहीं होगी, दो नहीं के बीच में थोड़ी देर के लिए होना है। पहले नहीं थी मेरे पास, बाद में भी छूटेगी। दो दो नहीं के बीच में थोड़े समय का अधिकार है। पहले भी दुख, थोड़े समय के लिए सुख की एक किरण आई और फिर दुख, जब छूटा छिना तो फिर दुख। तो भगवान कहते हैं ये मेरी माया है, इस पर व्यक्ति का कोई अधिकार नहीं है, लेकिन एक व्यक्ति ने अपने नाम रूप पर अपने अधिकार का, संबंध का आरोपण किया इस नाम रूप पर, ये मेरी माया। और इस माया के कारण ही व्यक्ति उस परमात्मा को नहीं देख पा रहा है। <clears throat> आभूषण दिख रहे हैं लेकिन सोना नहीं दिख रहा है, लहर दिख रही है लेकिन सागर नहीं दिख रहा है, व्यक्ति वस्तु दिख रहे हैं लेकिन परमात्मा नहीं दिख रहा है। परमात्मा नहीं दिख रहा क्योंकि उसके आंख पर मोह का, माया का पर्दा पड़ा हुआ, उसकी आंख पर माया का पर्दा पड़ा, कामना का पर्दा पड़ा, अहंकार का पर्दा पड़ा, ममत्व का पर्दा पड़ा, मेरा ये पर्दा पड़ा। इस माया के कारण से वो नहीं देख रहा जो शाश्वत है। अनित्य में जो नित्य है, क्षणभंगुर में जो शाश्वत है, उसको नहीं देख पा रहा। अनित्य में नित्य है, नाम रूप में सोना है, वो नहीं देख पा रहा। लहरों में सागर है नित्य, वो नहीं देख पा रहा। तो क्षणभंगुर में शाश्वत को नहीं देख पा रहा। जिस दिन उसकी दृष्टि से ये मोह का पर्दा हटेगा, इस माया का पर्दा हटेगा, फिर उसे सागर ही दिखेगा, लहर नहीं दिखेगी। फिर सोना ही दिखेगा, नाम रूप नहीं दिखेगा। और नाम रूप जो दिखेगा उस पर उसका कोई पकड़ नहीं होगी। ये तो आती और जाती है, लहरें बनती और बिगड़ती हैं, ये लहरों का क्या पकड़ना।
लहरों को पकड़ने का कोई उपाय भी नहीं है। आदमी कितना ही कोशिश करे कि हवा को मुट्ठी में बांधे, हवा को मुट्ठी में क्या बांधा जा सकता? सोचो। तो जैसे हवा मुट्ठी में नहीं बांधी जा सकती है, ऐसे ही व्यक्ति इस संसार की वस्तु और व्यक्तियों के साथ अपने संबंध अधिकार का आरोपण करता है। मेरी पत्नी, मेरा पति, मेरा धन, मेरा संपत्ति, मेरी जमीन, मेरा ये मेरा ये, जो दुख पैदा खूब कर लेता, लेकिन मेरा कहीं है नहीं उसका मेरा, कहीं उसका, कहीं पर उसका मेरा नहीं मिलेगा, कहाँ कुछ उसका मेरा। जिस जमीन को हम कहते हैं मेरा, कहते वो जमीन भी हंसती है कि तुमसे पहले कितने मालिक आए और गए, ये जमीन अपनी जगह पड़ी है, जमीन किसी के साथ नहीं गई, ये मालिक बदलते गए। और इस जमीन के लिए कितने युद्ध हुए, कितना नरसंहार हुआ, कितना खून खराबा हुआ, लेकिन सोचो जमीन पर किसी का स्थायी स्वामित्व तो रहा? ये स्वामी आए और गए, लेकिन जमीन अपनी जगह पड़ी है। एक बार कहते हैं कि किसी ने माया को, किसी ने भगवान की इस माया को कहा कि भगवान की माया सभी को दुखी कर रही है, ये भगवान की माया सभी को दुखी कर रही है, अशांत कर रही है, कलह कर रही है, घृणा कर रही है, युद्ध करा रही है, हिंसा करा रही है, भगवान की माया। और भगवान की माया सबको हिंसा से, घृणा से, दुख से भर रही है, तो भगवान जिम्मेदार है, क्योंकि भगवान की माया से सब कुछ हो रहा है। तो कहते हैं भगवान की उस माया ने, जिन संतों ने शिकायत की थी कि भगवान की माया के कारण से ये दुख है, तो कहते उस माया ने संतों को कहा, देखो मैं अभी एक, एक खेल खेल रहा हूं, एक खेल खेल रहा हूं, एक ड्रामा कर रहा हूं, जरा देखो, और फिर निर्णय करना कि दुख का कारण मैं हूं, नफरत का, हिंसा का कारण मैं हूं, ये व्यक्ति खुद है। फिर निर्णय करना, अभी निर्णय करके ना कहो कि मैं अपराधी हूं, मैं दोषी हूं। तो कहते हैं उस माया ने क्या काम किया कि एक सोने का हिरण बन जाता, वो माया एक सोने का हिरण बन जाती, और सोने का हिरण जंगल के रास्ते पर खड़ा, तो कहते दूसरी तरफ से देखा चार शिकारी आ रहे, चार शिकारी आ रहे, शिकार के लिए जंगल की तरफ जा रहे। जब चारों शिकारियों की नजर उस सोने के हिरण पर पड़ी, सोने के मृग पर पड़ी, तो सबके मन में लालच कि इसका तो इतना सोना, हम तो साधारण मृग के खोज में थे, ये तो सोने का मृग, सोने का हिरण है। चारों ने चारों तरफ़ से घेर के उसे निशाना लगाया, गोली दागी, हिरण को गोली लगती, हिरण गिर जाता। और जब हिरण को, को गिर जाता, उसके निकट आए तो कहा ये तो पूरा सोना है और काफी सोना, कुंटलों सोना इसके में है। अब उसने विचार करने लगे कि अगर इस हिरण को लेके अभी हम गाँव में जाएँगे, घर जाएँगे वापस, तो लोगों को खबर लग जाएगी इतना सोने का हिरण इनके पास है, और सरकार को राजा को खबर कर देंगे, सरकार को खबर कर देंगे तो सरकार आके कहेगी ये सोना सरकारी संपत्ति है, सरकारी कोष में, सरकार के कोष में जमा करो। तो उन्होंने कहा ऐसा करो, रात भर इसको यहीं, पूरा दिन भर इसको यहीं जंगल में छिपा के रखो, सारा दिन जंगल में छिपा के रखो, रात होगी तो रात के अंधेरे में फिर अपने अपने घर ले जाएँगे, बांट के बंटवारा करके चार जगह। लेकिन उन्हें भूख लगी थी, भोजन की उन्हें भूख लगी थी, तो उन्होंने कहा भोजन कैसे किया जाए? तो उन्होंने कहा ऐसा करो, दो चारों ने विचार किया कि हिरण का थोड़ा सा एक टुकड़ा तोड़ लो सोने का, हिरण का सींग का सींग का एक टुकड़ा तोड़ के बाजार में बेच के और उस उधर से खाना लेके आना, खुद खा के आना और मेरे लिए लेके आना। तो कहते हैं उसका छोटा सा सींग का टुकड़ा तोड़ा, दो तो वहीं बैठे रहे, दो बाजार में गए, सोने के टुकड़े को सोने की दुकान पे जाके बेचा तो उन्हें बहुत पैसा मिल गया। उस छोटे से टुकड़े के उनको एक लाख रुपए मिल गए। बड़े खुश हुए कि छोटा सा टुकड़ा एक लाख का बिका, पूरा सोना कितना ज्यादा होगा। दोनों ने भोजन किया, उस पैसे से दोनों ने भोजन किया, और भोजन करने के बाद उन दोनों के लिए भी भोजन लेके आना था। जो रात जंगल में बैठे थे हिरण की रखवाली में, उनके लिए भी भोजन ला, लाना था। तो इनके मन में लालच आया, इनके मन में लालच आया, ऐसा करो अब चार जगह बटेगा तो चौथाई हिस्सा मिलेगा। अगर हम तुम दोनों के बीच में बटा होता, हम तुम दोनों के बीच में ही बटा होता तो कितना ज्यादा आधा आधा मिलता, आधा आधा मिलता। एक के मन में जब ये लालच आया, लोभ आया, तो दूसरे ने सलाह दी, ऐसा करो कि हम तो भोजन कर लिए हैं, उनके भोजन में जहर मिला दो, उन दोनों के भोजन में जहर मिला के ले चलो, और जहरीला भोजन वो जो खाएँगे उनकी मौत हो जाएगी जंगल में। किसने मारा, कौन को मारा, कौन यहाँ खोज खबर है जंगल में, और फिर हम तुम दोनों ही आधा आधा बांट के ले जाएँगे। इनके मन में लालच आया, मन में पाप जगा, उनके लिए भोजन लेके आए थे, उस भोजन में जहर मिला दिया।
इधर ये दो जो बैठे थे उसकी रखवाली के लिए, इनके मन में भी लालच आया कि अगर ये दो जगह ही बटा होता तो बहुत सोना मिलता, कई पीढ़ियों की गरीबी खत्म हो जाती, बहुत धन मिलता, लेकिन ये तो अब चार जगह बटेगा, चौथा हिस्सा ही मिलेगा। तो दूसरे ने सलाह दी, ऐसा करो, हमारे पास बंदूकें भी हैं और गोलियाँ भी हैं, बंदूक भी हैं और गोलियाँ भी हैं, जैसे हमने हिरण को मारा ऐसे उन दोनों को भी गोली मार दें, उन दोनों को भी गोली मार दें, और फिर हम तुम दोनों को ही आधा आधा मिलेगा, फिर चार हिस्से नहीं होंगे, दो ही हिस्से होंगे। एक ने सुझाई, दूसरे ने को अच्छी लगी, दोनों तैयार बैठे थे। जब देखा वो दोनों भोजन लेके जो आ रहे थे थोड़े निकट आए, तो उन्होंने गोलियाँ दाग दी दोनों ने, और गोलियाँ दाग के दोनों गिर जाते, दोनों की मौत हो जाती, दोनों की लाशें वहीं गिरा दी। और बड़े खुश हुए कि अब तो हम बहुत बड़ी दौलत के मालिक बन गए, अब तो हमारी गरीबी, कई पीढ़ियों की गरीबी मिट गई, बहुत बड़ी दौलत के मालिक, बहुत बड़ा सुख उपलब्ध हो गया। उन्होंने कहा चलो अब तो दो ही हिस्से होंगे, दो ही जगह बटेगा। अब भूखे तो थे दिन भर के, तो उनका ऐसा करो भोजन तो ये लेके आए, क्यों ना ये भोजन हम लोग कर ले और रात को आधा आधा बांट के दो हिस्से करके हिरण को ले जाएँगे। तो दोनों ने जो भोजन वो लेके आए थे, भोजन को खोला, भोजन खाया, उस भोजन में भी जहर मिला था, उस भोजन में भी जहर मिला था। इन दोनों ने भी वो जहरीला भोजन खाया, इन दोनों की भी मौत हो गई। चारों के चारों जहाँ हिरण था वहीं गिर गए, चारों की मौत हो गई। और हिरण खड़ा हुआ और संतों से कहा, देखो मैंने किसी को मारा है, सोचो दोष किसे लगाओगे, मैंने किसी को मारा है। राम न मारे काहू को ऐसे भोले राम, राम न मारे काहू को ऐसे भोले राम, आपन से कर जात नर कर कर खोटे काम। भगवान कहते हैं मैं किसी को नहीं लेके डंडा लेके मारना था, भगवान खुद अपने खोटे कर्मों से मन के, भगवान कहते हैं कि मनुष्य के अंदर खुद वो बुराइयाँ बैठी हुई हैं, और सारी बुराइयों की जड़ यही है कि आसक्ति, संसार के साथ आसक्ति, व्यक्ति वस्तुओं वस्तुओं के साथ आसक्ति, और जब बाहर के नाम अपने नाम रूप के साथ आसक्ति बनाई, शरीर मन इंद्रियाओं के साथ हमने आसक्ति बनाई, तो बाहर के व्यक्ति वस्तुओं के साथ भी आसक्ति बनेगी, बाहर के नाम रूप के प्रति भी आसक्ति बनेगी, और ये आसक्ति दुख का कारण है। और भगवान कहते हैं ये आसक्ति में कहीं भगवान बीच में नहीं आ रहे, परमात्मा कहीं बीच में नहीं आ रहा इस आसक्ति में। ना अपने प्रति हमने अपने शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ जो आसक्ति बनाई, उसमें कोई परमात्मा का कोई हाथ है। और ना दूसरे व्यक्ति वस्तुओं के साथ हमने जो आसक्ति बनाई है मेरे मेरे की, ना वहाँ परमात्मा का कोई हाथ है। लेकिन वो आसक्ति दुख में खूब ले जाती है, अशांत खूब कर देती है और रविया की तरह अंदर आग खूब जला देती है। जल रही है, लेकिन फिर भी व्यक्ति आग अंदर है और जल बाहर खोजते हैं। आग तो अंदर जल रही है, लेकिन आग को बुझाने के लिए जल खोज रहा, वो बाहर बाहर खोज रहा कि बाहर बाहर खोजो, बाहर का जल काम नहीं आता। रबिया के पास भी जब बाल्टियाँ भर भर के लोग आए तो रबिया हंसने लगी, इस जल से ये आग नहीं बुझेगी, अंदर की आग अंदर के ही पानी से बुझेगी। और वो अंदर का पानी क्या है? ज्ञान का पानी हो, आसक्ति अनासक्ति का पानी हो, वीतरागता का पानी हो, आत्म तत्व को जानने का आत्मरति का का पानी हो। जब व्यक्ति आत्मरति होता, आत्मतृप्त होता, अंदर से जुड़ता, तो अंदर से वो आग बुझेगी, अंदर की आग अंदर के पानी से बुझेगी। अंदर से आदमी बाहर से हटे, अंदर जुड़े। तो भगवान कहते हैं मैं इनमें नहीं हूं, ये सब मेरी माया के कारण से मुझमें स्थित नहीं है। मेरा ईश्वरी योग शक्ति को देख भूतों का धारण पोषण करने वाला भूत भृता और भूत भावना भूतों को उत्पन्न करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तव में भूतों में स्थित नहीं है। भगवान कह रहे ना मैं भूतों में हूं, न तो मैं भूतों में धारण हूं और ना ही मेरा आत्मा इनमें है। ऐसे सागर ये कहे कि ना तो मैं लहर में बना तो मैं हूं और ना लहर है तो मैं हूं। लहर बनी और बिगड़ी, लेकिन सागर नहीं बनता बिगड़ता। बर्तन, मिट्टी का बर्तन बना और बिगड़ा, लेकिन मिट्टी नहीं बनती बिगड़ती, बन, मिट्टी नहीं बनती बिगड़ती, नाम रूप बने और बिगड़े। इसलिए भगवान कहते हैं उनमें होते जिनकी दृष्टि है वो देख पा रहे, भूतों को धारण करने वाला भी ईश्वरी योग शक्ति से, ये सारा का सारा भगवान की योग शक्ति से, ईश्वरी शक्ति से हो रहा है। और भूतों का उल्लंघन करने वाला, उत्पन्न करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तव में भूतों में नहीं है। क्योंकि अगर भूतों में आत्मा होता तो भूत नष्ट होते, प्राणी नष्ट होते तो आत्मा नष्ट होती, नाम रूप नष्ट होते तो आत्मा नष्ट होती, परमात्मा नष्ट होता। लहर अगर सागर होती तो लहर नष्ट हुई तो सागर नष्ट होता।
लेकिन सागर नष्ट नहीं होता है। लहरें बनती और बिगड़ती हैं, सागर नहीं बनता और बिगड़ता है। सोने के आभूषण बनते बिगड़ते हैं, सोना नहीं बिगड़ता। अब नहीं कहते अब सोना बिगड़ गया, सोना पहले बना बिगड़ गया, आभूषण बने और बिगड़े। मिट्टी से बर्तन बना और मिट्टी से बर्तन, मिट्टी का बर्तन टूटा तो ये नहीं कह सकते मिट्टी टूट गई। मिट्टी में कोई दोष नहीं आएगा, मिट्टी सदा निर्दोष रहेगी, कोई दोष नहीं आएगा मिट्टी, इसलिए वो कूटस्थ है, वो निर्विकार है, निर्लेप है। और भगवान कहते हैं, अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, यथा आकाश स्थिता नित्यम वायु सर्वत्र गा महान तथा सर्वाणि भूतानि मत्स्थान इति उपधारय। भगवान कहते हैं क्योंकि जैसे आकाश से आकाश सर्वत्र विचरने वाला महान वायु सदा आकाश में ही स्थित है, वैसे ही संकल्प द्वारा उत्पन्न होने से संपूर्ण भूत मुझमें स्थित है, ऐसा जान। जैसे आकाश से उत्पन्न हुए सर्वत्र विचरने वाला महान वायु सदा आकाश में ही स्थित है, वैसे ही संकल्प द्वारा उत्पन्न होने से संपूर्ण भूत मुझमें स्थित है, ऐसा जान। अब भगवान कह रहे हैं जैसे वायु आकाश में है, अब वायु का गमन आगमन, वायु चलती फिरती है तो आकाश में, आकाश में। अब देखो वायु ऐसा नहीं कि जो वायु जब चलती है तभी वायु है, वायु अभी भी है, हवा अब भी है, कभी मंद गति में होती है, कभी जरा तीव्र गति में होती है। तीव्र गति में होती है तो महसूस होती है, और कभी तीव्र गति में नहीं होती है, मंद गति में तो महसूस नहीं। वायु सदा ही, चाहे वो मंद गति में हो या तीव्र गति में हो, वायु सदा आकाश में है। तो वायु तो आकाश में है, लेकिन आकाश वायु में नहीं है। वायु तो सदा आकाश में रहेगी। देखो, एक कोई बड़ा सर्कल है, एक छोटा सर्कल है। बड़े सर्कल के अंदर छोटा सर्कल है, बड़े सर्कल के अंदर छोटा सर्कल है, बड़े घेरे के अंदर छोटा घेरा है, लेकिन छोटे घेरे में बड़ा घेरा नहीं है, छोटे घेरे में बड़ा घेरा नहीं है, क्योंकि छोटे घेरे के बाहर भी बड़ा है।
ऐसे भगवान कहते हैं, नाम रूप परमात्मा में है, लेकिन परमात्मा नाम रूप से भी परे है, नाम रूप से भी अलग है। नाम रूप सीमा में है और परमात्मा असीम में है। नाम रूप समय और काल से बाधित है, नाम रूप समय और काल से बाधित है, टाइम स्पेस से बाधित है, टाइम स्पेस में लिमिटेड है, लेकिन परमात्मा समय और काल से भी परे है, समय और काल से भी बियॉन्ड, कालातीत है। इसलिए भगवान कहते हैं जैसे वायु आकाश में विचरण करती हुई है, ऐसे ही भगवान कहते हैं नाम रूप सब परमात्मा में विचरण करते हैं, सब परमात्मा में हैं, लेकिन फिर भी परमात्मा से उन, उनमें नहीं, परमात्मा की सत्ता से, क्योंकि ये सब नाम रूप नाम रूप सीमित है, परमात्मा असीम है। नाम रूप मरण धर्म है, जन्म मृत्यु आएगी नाम रूप की, लेकिन परमात्मा अविनाशी है। परमात्मा अजन्मा है, परमात्मा अविनाशी है। नाम रूप का जन्म मृत्यु है, लेकिन परमात्मा अजन्मा अविनाशी है। नाम रूप सीमित है, समय और काल में सीमित है, लेकिन परमात्मा समय और काल से अतीत है। इसलिए भगवान कहते हैं संपूर्ण सृष्टि मुझमें होते हुए भी संकल्प द्वारा उत्पन्न होने से, क्योंकि भगवान के तथा वैसे मेरे संकल्प से द्वारा उत्पन्न होने से संपूर्ण भूत मुझमें स्थित हैं। अब ये सारी सृष्टि भगवान के संकल्प से बनी है, तो जिस भगवान के संकल्प से सृष्टि बनी है तो परमात्मा में है, क्योंकि कारण तो परमात्मा है। इस सृष्टि का जो कारण है वो परमात्मा है, उपादान कारण है वो परमात्मा है। सृष्टि बनी परमात्मा के संकल्प से, तो जब परमात्मा के संकल्प से बनी है तो परमात्मा में है। लेकिन सृष्टि बननी और बिगड़ने वाली है तो परमात्मा बनने बिगड़ने वाला नहीं है। ये सारे नाम रूप की जितना भगवान कह रहे ये सृष्टि दिख रही है, ये परमात्मा का सिर्फ संकल्प से बना है। परमात्मा के संकल्प से बना, परमात्मा के संकल्प से ही सृष्टि परमात्मा में लय हो जाती। नाम रूप की अलग कोई सत्ता, परमात्मा से अलग नाम रूप की कोई सत्ता नहीं। इसलिए भगवान कहते हैं नाम रूप से परे, नाम रूप से अलग जो असीम है, जो अजन्मा है, जो अविनाशी है, जो शाश्वत है, वो परमात्मा है। अपना संबंध नाम रूप से हटा के जो नित्य है, शाश्वत है, सनातन है, अपना आत्मा उसके साथ जोड़ो। शरीर से हटो और चेतना के साथ जुड़ो, आत्मा के साथ जुड़ो। जब आत्मा के साथ जुड़ोगे तो नाम रूप तुम्हें दिखेंगे, ये आरोप तो है ऊपर से। तो आत्मा के साथ तादात्म हो, शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं से हम हटे, नाम रूप से हटे। इधर से हमारा तादाद में टूटा, शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं से तादाद में टूटा, तो वह जगत का जो नाम रूप है उससे भी संबंध टूटेगा। लेकिन वो तभी टूटेगा जब इधर से संबंध टूटे, क्योंकि इसने ही हमारे शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के तादात्म्य ने ही व्यक्ति और वस्तुओं के साथ तादात्म्य पैदा किया है। क्योंकि इस शरीर का कोई पिता है तो शरीर का कोई पुत्र है, इस शरीर का कोई पति है तो शरीर की कोई पत्नी है। तो जब शरीर का तादात्म्य रहेगा तो बाहर के व्यक्ति वस्तुओं के साथ भी तादात्म्य रहेगा, आसक्ति रहेगी उनकी, और वो सुख दुख के कारण होंगे। इसलिए भगवान कहते हैं वापस लौटो, वापस लौटो अपने निज स्वरूप के ऊपर, अपनी निजता की तरफ वापस लौटो, और अपनी निजता के साथ जुड़ोगे, अपने सत्स्वरूप के साथ जुड़ोगे, आत्मा के साथ जुड़ोगे, नाम रूप से भिन्न, ना, नाम रूप से अतिरिक्त मैं अजन्मा अविनाशी आत्मा हूं। तो भगवान कहते हैं बाहर के संसार में भी फिर तुम्हें दिखेगा ये सारा खेल हो रहा है, जैसे आकाश में तरह तरह के बादल बनते बिगड़ते, हवाएं आती जाती, ऐसे ही चेतना के आकाश में, आत्मा के आकाश में, परमात्मा के आकाश में ये नाम रूप के खेल आते और जाते, बनते और बिगड़ते हैं। लेकिन मैं इससे परे हूँ, मैं आकाश रूप में हूँ, मैं आत्मा रूप में हूँ, मैं असीम हूँ, मैं अजन्मा और अविनाशी हूँ, शाश्वत हूँ, नित्य हूँ। जिस दिन ये खबर अनुभव में आता है उस दिन भगवान कहते हैं वो सबसे मुक्त हो जाता, दुखों से मुक्त हो जाता, वो जीवन मुक्त हो जाता। आज मैं यहीं विराम करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरि ओम।